Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का, जो हमने चैप्टर की शुरुआत की थी ऑलरेडी, जिसका नाम है An Ideal Ruler, जो कि है चैप्टर नंबर एट आपके सिलेबस का। तो आज हम लोग इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों यार, आपको अगर मैं याद दिलाने की कोशिश करूं कि हमने जस्ट इसके पहले हमने दो लेक्चर्स कवर कर लिए हैं इस चैप्टर के, और बेसिकली ये चैप्टर किसके बारे में है? Ideal ruler. तो आइडियल रूलर जब भी हम लोग ये वर्ड सुनते हैं ना दोस्तों, तो हमारे मन में सबसे पहला थॉट यही आना चाहिए कि हमारे देश में एक बहुत ही महान राजा हुआ करते थे, उनके नाम में ही महाराज था एंड वो है छत्रपति शिवाजी महाराज। तो शिवाजी महाराज जो थे यार, उनके बारे में क्या कहना आप सभी लोग जानते होंगे, उनकी स्टोरी, उनके ब्रेवनेस के बारे में आपको बचपन से ही सिखाया गया होगा, बचपन से ही आपने सुना होगा। लेकिन हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, ये सब चीज हम बहुत सारी चीजें ऑलरेडी पढ़ लिए हैं और बहुत सारी चीज आगे पढ़ना बाकी है, और इस चैप्टर के थ्रू बहुत सारी चीज पढ़ने भी वाले हैं। तो क्या पढ़ा था इस चैप्टर में हम लोग ने? तो आइडियल रूलर के बारे में बेसिकली हमने पढ़ा था किस प्रकार उन्होंने फाउंडेशन रखा, स्वराज को एस्टैब्लिशमेंट कैसे किया, फिर उसके बाद उन्होंने क्या-क्या चीज़ें की, और शिवाजी महाराज के बहुत बारे में ऐसे बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बताई कि किस प्रकार वो पॉलिसीज़ बनाते थे, लोगों के लिए कैसे देख रेख करते थे। तो ये सभी चीज़ डिस्कस कर लिया और आज हम लोग इसके आगे के पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। लेकिन स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बताऊंगा कि आप हमारे प्लेलिस्ट को चेक करते रहो, क्योंकि प्लेलिस्ट में आपके लिए बाकी सब्जेक्ट्स के वीडियो टोटली कंप्लीट हो चुके हैं, आपका सिलेबस टोटली कंप्लीट हो चुका है पूरा अच्छे से, हमने इसी प्रकार के वीडियोस अपलोड करके रखे हुए हैं। तो प्लीज जाइए चेकआउट कर लीजिए यार, बहुत ही मजेदार वीडियो से अगर आप देख लोगे तो आपका पूरा का पूरा कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर हो जाओगे और बहुत ही अच्छे से आप मार्क्स लेकर आ सकते हो, कंसेप्चुअल नॉलेज आपका क्लियर हो सकता है और टॉपर बन सकते हो। तो जरूर से चेकआउट कर लेना, ठीक है। आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट के अंदर, सब स्टैंडर्ड के सब सब्जेक्ट्स प्रेजेंट है। तो चलिए शुरुआत करते हैं चैप्टर की, जो कि ऑलरेडी हमने कर दिया है। लेकिन आज का सबसे पहला जो टॉपिक है वो हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, तो बहुत सारे हमने ग्रेटनेस देखे हैं शिवाजी महाराज के, लेकिन एक्चुअल में क्या-क्या उनकी और ग्रेटनेस थी ये हम लोग इस पर्टिकुलर टॉपिक से हम स्टडी करने वाले हैं, ठीक है ना। तो पहला जो टॉपिक है हमारा वो है दोस्तों ग्रेटनेस ऑफ शिवाजी महाराज, ठीक है, ग्रेटनेस ऑफ शिवाजी महाराज, उनके बारे में क्या-क्या और चीजें हैं जो हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। तो देखो, सबसे पहले अगर हम शिवाजी महाराज की बात करें, उनका ग्रेटनेस यही है कि वो हर रिलीजन को, हर रिलीजन को वो एक समझते थे, यानी कि उनको कोई भेदभाव नहीं था। जैसे कि आज के डेट में बहुत सारी जगह पे आप जाओगे तो शायद रिलीजन्स के नाम पे बहुत सारे जॉब्स दिए जाते हैं, बहुत सारे काम करवाए जाते हैं, बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें होती है। मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाना चाहूँगा उस चीज़ के खिलाफ, लेकिन शिवाजी महाराज के टाइम पे आपको पता है शिवाजी महाराज की भी एक अपनी आर्मी थी, नेवी थी, उनका भी एक अपना एडमिनिस्ट्रेशन था, यानी उनका पूरा एक कार्यकाल पूरा था। तो उनमें जो काम करने वाले व्यक्ति थे वो हर जाति और हर धर्म से बिलोंग करते थे, यानी कि उनमें बहुत सारे ऐसे थे जो मराठा होते थे, उनमें बहुत सारे ऐसे थे जो मुस्लिम होते थे, यानी कि सोचो कि वो खुद हिंदू होने के बावजूद भी मुस्लिम लोग उनके अंडर ईजिली काम कर पाते थे और उनको उससे कोई प्रॉब्लम नहीं था। यही तो हमारे देश की खूबसूरती थी और यही चीज़ शिवाजी महाराज फॉलो करते थे, ठीक है ना। आज के डेट में कुछ पॉलिटिशियन शायद ये सब चीज़ को आ, मुद्दा निकालते हैं और बहुत सारी चीज़ें करते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से वो सब चीज़ गलत है। लेकिन जो शिवाजी महाराज करते थे ना, वही सबसे सही तरीका था, इसीलिए शायद हम उनको इतना महान राजा बोलते हैं। तो रिलीजन के तौर पे अगर बात किया जाए तो वो हर एक को इक्वल समझते थे। इक्वालिटी उनका मानना था कि यार हर कोई छोटे से छोटा गरीब व्यक्ति और बड़े से बड़ा अमीर व्यक्ति, दोनों में कोई कंपैरिजन नहीं है, वो भी अपने लिए जीता है, आप भी अपने लिए जीते हो, यानी कि हर तरीके से लोग बराबर है, समान है, इक्वल है, जाति धर्म सब चीज़ इक्वल है, ऐसा वो मानते थे। और इसीलिए ये बहुत ज़्यादा ग्रेट माने जाते हैं। शिवाजी महाराज क्या माने जाते हैं? बहुत ज़्यादा ग्रेट माने जाते हैं। और जब भी शिवाजी महाराज ने स्वराज को एस्टैब्लिशमेंट करने के लिए बहुत ज़्यादा उन्होंने स्ट्रगल भी किया, ये भी हम जानते हैं, क्योंकि यह शुरुआत के दिनों से ही शिवाजी महाराज ने बहुत सारे स्ट्रगल किए, बहुत सारे एनिमीज से लड़ाई की, उनकी जान को भी खतरा हो गया बहुत बार, और कैसे वो बच के निकले वहाँ से। तो ये सभी चीज़ हमने ऑलरेडी बहुत सारे स्टोरीज इसके पहले के चैप्टर्स में और बाकी के स्टैंडर्ड में आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है। तो जब वो बहुत बार प्रिजन भी हुए, यानी उनको कैद कर लिया गया है बहुत बार, वहाँ से वो आ, कुछ न कुछ दिमाग लगा के वहाँ से वो बच के भी बाहर निकले हैं। तो कहीं ना कहीं वो जब बाहर निकले, ठीक है ना, उनके बाद उनको बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी, जैसे कि क्या होता है कि कभी-कभी कुछ लोग फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और फ्रस्ट्रेशन में आने के बाद कुछ गलत काम कर लेते हैं या फिर एक तरीके से आ, अपना गुस्सा किसी और के ऊपर निकालते हैं। लेकिन शिवाजी महाराज का एक प्लस पॉइंट था कि शिवाजी महाराज हमेशा काम रहते थे, कूल रहते थे और वो हमेशा अपने दिमाग से काम लेते थे, ठीक है। तो इसीलिए बोला जाता है कि शिवाजी महाराज बहुत ही महान राजा थे। और इससे एक चीज़ साबित ये भी होती है दोस्तों कि अगर आप कभी भी अपना मेंटल स्टेबिलिटी नहीं खोगे, जैसे कि हमें हम हमेशा कुछ ना कुछ बात पे गुस्सा आता है, ये नॉर्मल बात कर रहा हूँ मैं, ये मैं हिस्ट्री पे नहीं बता रहा हूँ, एक नॉर्मल जनरल बात कर रहा हूँ आप और मैं, ठीक है। तो जब भी हमें गुस्सा आता है, जैसे फॉर एग्जांपल हम गुस्से में बहुत सारी चीज़ें ऐसे बोल जाते हैं लोगों को जो खराब कर देता है रिलेशनशिप को, ठीक है ना, हमारा रिश्ता खराब कर सकता है। लेकिन हम अगर दिमाग से स्टेबल हैं, यानी कि अगर हमें गुस्सा आ रहा है लेकिन वो गुस्से को हम सेल्फ कंट्रोल कर पा रहे हैं, तो बहुत सारी चीज़ सुधर सकती है और बहुत सारी चीज़ बिगड़ने से बच भी सकती है। तो ये एक छोटा सा मैं आपको मेरी तरफ से देने की कोशिश किया, लेकिन इससे हमारा कोई टॉपिक से लेना देना नहीं है। टॉपिक पे वापस आते हैं। तो बेसिकली बात किया बात किया जाए तो महाराज जो थे, हमारे शिवाजी महाराज जो थे, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट थे और उन उन्होंने बहुत सारे लैंग्वेजेस भी सीखी हुई थी, यानी कि एक तरीके से उनको अलग अलग लैंग्वेजेस बोलना, बातें करना, ये सब आता था, जिसके हेल्प से वो अलग अलग लाइक रिलीजियंस के लोगों से, अलग अलग लैंग्वेजेस बोलने वाले लोगों से वो इंटरैक्ट कर पाते थे, बातचीत कर पाते थे और उनकी दुख दर्द को समझ पाते थे। और इसीलिए जो उनकी प्रजा थी, यानी कि जो उनके लाइक पीजेंट्स जो बोलते हैं हम लोग, वर्कर्स हो गए, पीजेंट्स हो गए, या फिर जो आम जनता, जैसे हम जैसे आम जनता है ना, वो उनको बहुत ज़्यादा पसंद इसीलिए कर पाती थी, ठीक है ना। तो शिवाजी महाराज जो थे, जब स्वराज को एस्टैब्लिश कर रहे थे तो उनकी जो टीचिंग्स थे ये भी बहुत ज़्यादा इंस्पिरेशनल होते थे, क्योंकि जब वो कुछ बताते थे तो लोग उनकी जो बात होती थी उसको बहुत ध्यान से सुनते थे। जैसे कि आप लोग शायद मेरी बात बहुत अच्छे से ध्यान से सुनते होंगे, क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि अगर मैं कुछ बता रहा हूँ तो वो वैल्यूएबल चीज़ है और आपको वो चीज़ काम आएगा, उससे आपका नॉलेज बढ़ेगा। तो सेम उसी प्रकार शिवाजी महाराज, मतलब मेरा तो कोई कंपैरिजन नहीं है, मैं तो उनके एक बोलते हैं ना हम लोग एक नाखून के बराबर भी नहीं है हम तो, लेकिन फिर भी अगर बात किया जाए कि शिवाजी महाराज का जो ग्रेटनेस था, वो जब कुछ भी बोलते थे तो उनके बोलने में जो जो चीज़ें होती थी ना, ऐसी चीज़ें होती थी कि अगर आप इंसान उसको सुन लेता था ना तो एक इंस्पिरेशन अलग से आ जाता था। तो वो एक बहुत ही अच्छा फैक्टर था शिवाजी महाराज का, और ये भी उनको एक बहुत बड़ा ग्रेट लीडर बनाता था, ग्रेट महाराज उनको बनाता था, ठीक है। तो उनके अंदर ऐसे बहुत सारे कैरेक्टर्स थे, जैसे कि बात किया जाए तो उनके अंदर स्ट्रेंथ था, यानी कि वो मजबूत इंसान थे, नोबिलिटी था, यानी कि वो कहीं ना कहीं बहुत अच्छे से लोगों के बारे में सोचते थे, ठीक है ना, लोगों की अच्छाई के बारे में सोचते थे, ठीक है। उनके अंदर ब्रेवनेस था, वेलर था, पर्सनैलिटी उनकी अच्छी थी, ठीक है ना। तो ये सभी चीज़ थी। और उनके अंदर बहुत सारी और क्वालिटीज़ थी कि वो लीडर बहुत अच्छे थे, लीडरशिप की क्वालिटी थी, साथ में उनको मैनेजमेंट करना कि किस प्रकार कौन से लोग को किधर भेजा जाए, मैनेज करना, मैनेजमेंट की प्रॉपर्टीज, फोरसाइट, पॉलिटिकल डिप्लोमेसी की प्रॉपर्टी हो गई, ठीक है ना। फिर पॉलिसी बनाना, रीजनल एंड मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन कैसे करना, कमिटमेंट प्रोवाइड करना, सच्चाई के रास्ते पर चलना, जस्टिस के रास्ते पर चलना, ठीक है ना, इक्वालिटी मेंटेन करना, हर एक के अंदर इक्वालिटी मेंटेन करना, मिलिट्री को ये सब करना और प्लान करना चीज़ों को। तो ये इतनी सारी उनके अंदर क्वालिटीज़ थी। और इमेजिन करो दोस्तों कि अगर एक इंसान के अंदर इतनी सारी क्वालिटीज़ है तो ऑब्वियसली तो वो बहुत ज़्यादा महान हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आज के डेट में भी कुछ ऐसे लोग हैं दुनिया में जिनके अंदर बहुत सारे लगभग मोर देन 2-3 क्वालिटीज़ होती है, तो वो बहुत ही आगे बढ़ते हैं ऐसे लोग। और मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी ऐसे लोग बने। अब मैं थोड़ा सा ऑफ टॉपिक आता हूँ, थोड़ा सा अलग हटके आपको कुछ बताने की कोशिश करता हूँ कि मैं बार बार क्यों बोलता हूँ, क्योंकि मेरा काम आपको सिलेबस पढ़ाना है, नॉलेज देना है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप लाइफ में भी आगे बढ़ो। इसके लिए लाइफ लेसन्स और लाइफ स्किल्स भी मैं आपको मैं देता रहता हूँ बीच बीच में। और इसीलिए हमारा जो दूसरा चैनल है जे आर टॉक्स, ठीक है, जे आर टॉक्स जो दूसरा चैनल है उस पर हम ऐसे ही वीडियोस लेकर आते हैं जिससे आप लाइफ में आगे बढ़ सको, मोटिवेट हो सको, इंस्पायर हो सको, और कुछ करियर गाइडेंस के वीडियोस हम डालते हैं। और अभी तो हम इंटरव्यू सेशन भी स्टार्ट कर चुके हैं, जल्द से जल्द आपको वीडियो मिल जाएगा। हमने शूटिंग कंप्लीट कर दिया है, जल्द आपको इस बारे में पता चलेगा। लेकिन आप जे आर टॉक्स को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, बहुत सारे इंटरेस्टिंग इंटरव्यूज आने वाले हैं वहाँ पर, ठीक है, देख लेना, बहुत मजेदार, बहुत ही वैल्यूएबल पर्सन के, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि शिवाजी महाराज टॉपिक पर अगर आ जाए हम वापस से, तो शिवाजी महाराज के अंदर इतने सारी क्वालिटीज़ थी, इसीलिए शायद वो बहुत ही एक ग्रेट लीडर बन के सामने आए और इसीलिए उन्होंने बहुत ज़्यादा चीज़ें करके दिखाई जो नॉर्मल तौर पे आज एक इंसान सोच नहीं सकता। तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें की थी। अब जैसे कि अच्छाई, अच्छा था उनके अंदर, अच्छाई जो थी ना वो भी थी, लेकिन एक थोड़ी सी एक जो राजा के अंदर होना चाहिए कि पनिश करना, कि अगर आप कोई गलती कर रहे हो तो पनिश भी करना आना चाहिए, यानी कि जो दुश्मन है या फिर आपने कुछ गलत किया है तो पनिश भी करते थे नॉर्मली। कि अगर कोई विमेन के साथ मिसबिहेव करना है तो क्या आप उसको अवार्ड दोगे क्या? नहीं। अगर कोई औरत के साथ, विमेंस के साथ, फीमेल्स के साथ कुछ गलत कर रहा है तो ऑब्वियसली आप राजा हो तो आपका हक बनता है, आप उसको सजा दोगे। तो इस प्रकार शिवाजी महाराज पनिश भी करते थे। वो बहुत सारे जो उनके पीजेंट्स होते थे, जो उनके अंडर में जो लोग होते थे, उनकी सेवा करते थे, उनका ध्यान रखते थे, उनकी केयर करते थे। जैसे फार्मर्स हो गए, उनका बहुत ज़्यादा ध्यान रखते थे। उनके जो देशमुख जो होते हैं ना, तो उनको ऑर्डर दे के रखते थे कि फार्मर्स को किसी चीज़ की कमी नहीं होनी चाहिए। तो इतने अच्छे थे। तो फार्मर्स हो गए, क्राफ्ट्समैन हो गए, सोल्जर, इवन जो जो सिपाही होते हैं, जो सोल्जर्स होते हैं, उनको चोट लग जाती है तो उनका पूरा ख्याल रखा जाता था, उनके घर वालों का ख्याल रखा जाता था। तो ये सभी चीज़ें हो गई, ट्रेडर्स हो गए, यानी कि जो बिजनेसमैन होते हैं, ट्रेड करने वाले मर्चेंट्स लोग जो होते हैं, ये सभी लोगों का ख्याल जो है शिवाजी महाराज और उनकी जो पूरी टीम थी वो रखती थी। और उनके अंदर कोई भी भेदभाव का भावना नहीं था, यानी डिस्क्रिमिनेशन नाम का कोई चीज़ नहीं था। यानी कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो थोड़ा सा डिस्क्रिमिनेट करते हैं, जैसे अभी फॉर एग्जांपल आप कोई भी कम्युनिटी से बिलोंग करते हो ना, यार मेरे कम्युनिटी का नहीं है, इसको जाने दो छोड़, ऐसा। तो आज के डेट में ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती है, लेकिन उस टाइम पर शिवाजी महाराज के अंडर में ऐसा चीज़ें नहीं होता था। वो हर एक को सेम मानते थे, कोई भी डिस्क्रिमिनेशन उनके अंडर नहीं होता था। और बहुत सारी चीज़ों में उन्होंने हेल्प किया लोगों को। फिर उन्होंने ये सब चीज़ के लिए नेवी क्रिएट किया, आर्मी क्रिएट किया, सो दैट आम जो जनता है उनकी रक्षा कर सके, उनके लिए भी एक तरीके से दुश्मन से लड़ने के लिए हेल्पफुल हो सके। तो ये सब चीज़ जो है उनको एक बहुत महान राजा बनाती है और एक बहुत ही महान बनाती है। और जो फॉरेन इन्वेजन्स था, यानी कि जो अलग अलग फॉरेन के कंट्री से जो लोग आते थे ना, जैसे आप वो टाइम पे आपको पता है मुगल्स का जो राज था, तो फॉरेन इन्वेजन को कैसे उन्होंने कंट्रोल किया, कैसे मैनेज किया, और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने की इस प्रकार। और हमारे इंडिया का जो अस्तित्व है वो बनाए रखा, जो भारतवर्ष था, जो हिंदुस्तान जिसको हम लोग बोलते हैं, वो उसका अस्तित्व बना रहा। और बहुत सारी चीज़ें इसमें आ, मतलब बोलने की चीज़ें हैं, लेकिन वो सिलेबस का आपका पार्ट नहीं है, दैट्स वाई हम नहीं बोल पाएंगे यहाँ पे। तो there are so many other things जो शिवाजी महाराज ने किए हैं। नॉर्मली जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपके शिवाजी महाराज के बारे में और जब चीज़ें आती रहेगी तो हम लोग एक्सप्लेन करते जाएंगे आपको साइमल्टेनियसली, ठीक है। तो जब शिवाजी महाराज का ऑफिशियली कोरोनेशन हुआ, कोरोनेशन यानी कि राज्याभिषेक बोलते हैं ना, जब मुकुट पहनाते हैं, राजा राजा घोषित कर देते हैं, राज्याभिषेक जब होता है तो वो टाइम पे अलग अलग रिलीजियस से भी जो तरीका होता है ना, मतलब जैसे कि अगर आप कोई कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो एक तरीका होता है, हमारे में रिचुअल्स होते हैं, तो वैसे अलग अलग रिचुअल से उनका कोरोनेशन हुआ था नॉर्मली। एंड कभी कभी तो स्वराज के ऊपर बहुत ज़्यादा खतरा भी मंडराया, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने अपने एसोसिएट्स के हेल्प से उसको ओवरकम किया एंड धीरे धीरे स्वराज को एस्टैब्लिश करने में मतलब कामयाब हो पाए। एंड ऐसे बहुत सारी स्टोरीज है। नॉर्मली अगर बात करें तो अगर किसी को भी कुछ ज़रूरत पड़ती थी तो वो अपना योगदान देते थे, उनको उन तक पहुंचाते थे चीज़ों को। तो यही जो चीज़ें हैं ना दोस्तों, मतलब ओवरऑल अगर देखा जाए तो मतलब जितनी उनकी तारीफ़ करो इन शॉर्ट कम है, अगर कम ऐसा मैं बोलूँ तो। तो कंपैरेटिवली अगर बात करें तो यही कुछ स्टोरीज़ हैं नॉर्मली जो शिवाजी महाराज को एक ग्रेट लीडर बनाती हैं। और बेसिकली मैं आपको एक एक एग्जाम्पल के तौर पर बताऊँ कि ये क्वेश्चंस डेफिनेटली मेरे हिसाब से एग्जाम में पूछेगा कि write a short note on the greatness of the Shivaji Maharaj, या फिर आपको ऐसा कुछ क्वेश्चन इसके ऊपर फ्रेम हो सकते हैं। तो ग्रेटनेस अगर आप कुछ डिस्क्राइब कर रहे हो तो इसमें कोई वर्ड्स की कमी नहीं हो सकती, यानी कि आपके पास बहुत सारे वर्ड्स होंगे, आपको कंसेप्ट तो समझ में आ गया कि क्या था, तो आप अगर ओन वर्ड्स में भी इसको लिखते हो ना, यही खूबसूरती होती है कंसेप्चुअल नॉलेज जो मैं सिखाता हूँ, इसकी यही एक प्लस पॉइंट है, यही खूबसूरती वाली बात है कि अगर आप इसको सीख लेते हो, दिमाग में छप जाता है ना, तो आप खुद से ओन वर्ड्स में भी आंसर लिख पाओगे, और यही बहुत अच्छी चीज़ें हैं। तो इसको ज़रूर से फॉलो कर लेना। एंड साथ ही में जैसे कि आपको पता है कि हर घर में जो वेस्ट निकलता है, कचरा, कूड़ा कचरा, छिलके, फ्रूट्स के छिलके, वेजिटेबल्स के छिलके, तो उन्होंने एक ऑर्डर दिया था, मतलब ये दिमाग देखो शिवाजी महाराज का, उन्होंने क्या ऑर्डर दिया था कि हम नॉर्मली क्या करते हैं, जो कचरा वगैरह होता है वो क्या करते हैं, कूड़े मतलब ज़मीन पे फेंक देते हैं, कहीं पे भी फेंक देते हैं। लेकिन उन्होंने क्या ऑर्डर किया था कि जो भी गार्बेज जो निकलता है ना, जो भी वो किले में रहते थे तो जो भी कचरा निकलेगा, जो गार्बेज निकलेगा, उसको डंप मत करो। डंप मतलब कहीं पे फेंको मत, कहीं पे उसको एक तरीके से बरी मत करो, मतलब बरी मतलब जमीन खोद के हम लोग डाल देते हैं ना उसके ऊपर, वैसा भी मत करो। आप क्या करो, इसको जला दो। और जलाने से क्या होगा कि जब ये जलेगा तो वो राख बन जाएगा, पाउडर जैसा राख बोलते हैं ना हम लोग, ऐश बन जाएगा। एंड वो जो राख बन जाएगा, ऐश बन जाएगा, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं हम लोग खेती के लिए, क्योंकि वो एक फर्टिलाइजर जैसा काम करता है। मतलब आज के डेट में तो हम यूज़ नहीं करते हैं वो सब चीज़ें, लेकिन एक टाइम पे यूज़ होता था। मतलब ऐश जो है एज ए फर्टिलाइजर जैसा काम करेगा, जिसके हेल्प से जो एग्रीकल्चर है उसमें थोड़ी हेल्प मिल जाएगी। तो इस प्रकार जो है वो उनका दिमाग भी चलाते थे, यानी कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो शिवाजी महाराज को एक बहुत ही ज़्यादा ग्रेट लीडर इसीलिए बनाती थी कि ना सिर्फ ब्रेवरी, ना सिर्फ जो चीज़ें थी अलग वाली वो, बट दिमाग भी। सोचो यहाँ पे ये भी स्टोरी से पता चल गया। साथ ही में अगर बात करें कि जो नेशनल मूवमेंट था हमारा, तो एक तरीके से शिवाजी महाराज पूरे नेशन के लिए इंस्पिरेशन है, क्योंकि आ, अगर हम नॉर्मल तौर पे बात किया जाए तो हमेशा एक चीज़ हमें मानी जाती है कि शिवाजी महाराज ने हमारे लिए बहुत ज़्यादा कुछ किया है। मतलब अगर हम बात करें तो शिवाजी महाराज का जो योगदान है हमारे इंडियन हिस्ट्री की अगर मैं बात करूँ, मतलब ये कभी पूरा नहीं हो सकता। मतलब whenever we talk about Indian history, Shivaji Maharaj का नाम सबसे पहले आता है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो शिवाजी महाराज ने हमारे लिए की है और पूरे नेशन के लिए की है। तो महात्मा ज्योतिराव फूले, जो आपको पता होगा, तो महात्मा ज्योतिराव फूले ने शिवाजी महाराज के ऊपर पावडास भी लिखा हुआ है, आपको पता है, पोयम जैसा होता है पावडास, मराठी में लिखते हैं, तो पावडास लिखा गया है। फिर लोकमान्य तिलक जो थे हमारे, उन्होंने एक तरीके से शिवाजी, शिव जयंती जो हम लोग बोलते हैं, शिवाजी जयंती जिसको हम लोग बोलते हैं, वो सेलिब्रेट करना लोगों को सिखाया कि मतलब शिवाजी महाराज का कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है हमारे लाइफ में, तो शिवाजी जयंती को हमें सेलिब्रेट करना चाहिए, शिव जयंती से सेलिब्रेट करना चाहिए, वो हमें सिखाया। इसीलिए आज के डेट में शिवाजी जयंती के नाम पर हमें नेशनल हॉलीडे मिलता है, आपको पता होगा ये चीज़, ठीक है। तो शिवाजी जयंती सेलिब्रेशन किसने सिखाया हमें? लोकमान्य तिलक ने सिखाया, ठीक है। फिर लाला लाजपत राय जो थे, उन्होंने बुक भी लिखा था, शिवाजी महाराज कितने ग्रेट है उनके बारे में बुक लिखा गया लाला लाजपत राय द्वारा। फिर साथ में जो एक बहुत ही महान तमिल पोएट है जिनका नाम है सुब्रमण्यम भारती, तो उन्होंने भी लिखा था एक पोयम जो कि इमेजिनरी कंसिडर करके बनाया गया था, शिवाजी महाराज ने कैसे ये सब चीज़ें किया वो सब के ऊपर बनाया गया था। फिर जो विश्व प्रसिद्ध कवि है जिनका नाम है रविंद्रनाथ टैगोर, इनके बारे में तो आप जानते ही होंगे, तो रविंद्रनाथ टैगोर ने भी इनके ऊपर बहुत ही महान पोयम लिखा हुआ है। एंड ये सब चीज़ जब देखा शिवाजी महाराज ने कितना एफर्ट्स वगैरह किया, ये सब चीज़ किया, तो उन्होंने मतलब लोगों को पता चलना चाहिए, पोयम लिखा जाने लगा, बुक्स लिखा जाने लगा ये तौर पे कि शिवाजी महाराज कहीं हिस्ट्री में घूमना हो जाए। क्योंकि अगर मैं बात करूँ ना, ऐसे बहुत सारे लीडर्स हैं, चलो शिवाजी महाराज तो बहुत ही बड़े लीडर थे, लेकिन ऐसे बहुत सारे लीडर हैं आज वो हिस्ट्री में कहीं गुम हो गए। और आज के डेट में जो जनरेशन है, आप, मेरी जनरेशन है, आपकी जनरेशन है, इनको शायद पता ही नहीं है कि कितने सारे महान लीडर्स थे, उन्होंने अपनी जान की बाजी लगा दी, उन्होंने अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर दिया सो that हमारे आने वाले जनरेशन अच्छे से इंडिपेंडेंट होकर अपनी ज़िंदगी जी सके, जैसे कि आज हम जी पा रहे। सोचो दोस्तों कि कितने सारे लोग थे उसके अंडर में थे हम लोग, उनके एक तरीके से रूल में थे। सुल्तानेट्स थे, मुगल्स थे, ब्रिटिशर्स थे, क्रूएल क्रूएल ब्रिटिश, ठीक है ना, तो ब्रिटिशर्स थे। तो कहीं ना कहीं हर एक का एक योगदान रहा है हमारे इंडिया के लोगों के लिए। और आज जो हम इंडिपेंडेंस से जी रहे हैं, बहुत ही शांतिपूर्ण जी रहे हैं, अपनी ज़िंदगी में जो चाहे वो कर सकते हैं ना, तो शायद ये इन्हीं महान लोगों के वजह से। तो इसको, इसका योगदान हमें कभी नहीं भूलना चाहिए, ऐसा यहाँ पे रविंद्रनाथ टैगोर भी बोलते थे और ये लोगों को इनके वैल्यूएशन के बारे में पता चले वो सब चीज़ बोला जाता था। फिर जो हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे, वो हमारे जो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, उनका भी कहना ये था कि शिवाजी महाराज सिर्फ महाराष्ट्र से बिलोंग नहीं करते थे, ठीक है ना, पुणे में रहते थे तो क्या हुआ, सिर्फ महाराष्ट्र के नहीं है, शिवाजी महाराज पूरे देश के हैं, यानी कि पूरे देश के लिए उन्होंने बहुत जो किया है वो कभी भी देश नहीं भूलेगा, सिर्फ महाराष्ट्र के लिए नहीं पूरे देश के लिए। तो ऐसा उनका कहना था और ये बात सही भी है। इसीलिए शायद आप कहीं पे भी देश के कोने कोने में चले जाओ, ठीक है ना, कुछ कुछ जगह छोड़ के, मैं उनके बारे में बात नहीं करूंगा, लेकिन मोस्टली आप कहीं पे भी चले जाओ, शिवाजी महाराज को हर लोग पसंद करते हैं और दिल से मानते हैं, क्योंकि उन्होंने जो किया है उसका कोई भी भरपाई नहीं कर सकता। क्लियर है? तो ऐसे पूरा एक तरीके से सिंबल क्रिएट हो गया, ब्रेवनेस का सिंबल हो गया। और आज जब भी हम शिवाजी महाराज का नाम लेते हैं तो गूज बम्स आता है, ठीक है ना। तो ये एक प्लस पॉइंट है हमारे लिए और we are proud to be Maharashtrian की हम महाराष्ट्र में रहते हैं और शिवाजी महाराज भी महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं, तो एक बहुत अच्छा फील होता है, ठीक है ना, कनेक्शन महसूस होता है, तो बहुत अच्छी बात है। Thank you so much for that. And but यहाँ पे last but not the least, जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे कि जो चैप्टर है उसके आखिरी पड़ाव पे हम लोग आ चुके हैं। तो last but not the least इतना बोलना चाहूँगा कि शिवाजी महाराज के बारे में इतने सारी चीज़ें हमने पढ़ ली, लेकिन इसके बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, कैसे उन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी, जो मराठा वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो हम लोग बोलते हैं, ये सभी चीज़ धीरे धीरे और भी आएंगे आने वाले टाइम में। यानी कि इसी के साथ हमारा जो आज का जो टॉपिक्स है वो होता है समाप्त, और इसी के साथ जो हमारा आज का ये जो चैप्टर है जिसका नाम है An Ideal Ruler, ये भी हो गया टोटली कंप्लीट। यानी कि चैप्टर इज टोटली कंप्लीट, लेकिन आने वाले टाइम में जल्द से जल्द आपको और भी चैप्टर्स ऐसे मिलेंगे जिसमें हम लोग इंडिपेंडेंस से रिलेटेड जो मराठा वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था उसके रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं। तो आप लोग बस बने रहना हमारे साथ और कंटिन्यूसली आप हमारे वीडियोस देखते रहना, प्लेलिस्ट को भी चेक करते रहना, क्योंकि वहां पे भी आपके बाकी सब्जेक्ट्स के वीडियो प्रेजेंट है, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये चैप्टर आपको कैसा लगा है, प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, शेयर जरूर से कर देना यार, अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर करो। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, उसके बाजू में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.